नमस्कार, डेट है आज की 21 अगस्त और आज है आपका सैटरडे। तो सैटरडे को हमारा केमिस्ट्री का जो है वो एमसीक्यूज़ का जो है वो लेक्चर रहता है और ये हमारा फोर्थ लेक्चर है। इससे पहले कि आपने जो है वो लेक्चर नहीं देखे केमिस्ट्री के solid state से रिलेटेड, तो आप ऊपर आई बटन में देखिएगा, वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। एमसीक्यूज फॉर्मेट में आपको जो है वो क्वेश्चंस यहाँ करवा रहा हूँ, बिल्कुल बेसिक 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 जो है वो लेवल से आपको यहाँ पे करवा रहा हूँ। ये इन सभी एग्जाम्स में कहीं ना कहीं पूछे जाएंगे आपको केमिस्ट्री के क्वेश्चंस। solid state जो है वो चैप्टर है आपका यहाँ पे, और मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल बेसिक लेवल के क्वेश्चन होंगे, यहाँ पे बिल्कुल डीप जो है वो बताने की कोशिश करूंगा, कोशिश करूंगा आपको यहाँ पे, ठीक है। बेसिक लेवल से आपको एमसीक्यू फॉर्मेट में केमिस्ट्री कराऊंगा यहाँ पे, यहाँ पे मैं आपको। तो वीडियो को अंत तक देखना। GK TRICK APP को डाउनलोड कीजिए सबसे पहले, तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। Biology batch और केमिस्ट्री बैच मेरे द्वारा जो है वो लिया जा रहा है। यहाँ पे लाइव सेशन रहता है Biology batch का मंडे से फ्राइडे, और लाइव सेशन रहता है आपका केमिस्ट्री बैच का सैटरडे और संडे को। तो दोनों की टाइमिंग जो है आपको शाम को तीन को तीन बजे देखने को मिलती है, तो आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक का भी जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। टेलीग्राम लिंक आपको दे रहा हूँ मैं, इसमें भी आप जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको डेली क्विजेज जो है आपको कंडक्ट करवा देता हूँ, साथ साथ पीडीएफ भी मैं आपको यहाँ पे शेयर कर देता हूँ। और यहाँ पर जो न्यूज़ वगैरह होती है, न्यूज़ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती है या कटिंग्स होती है, उसको भी जो मैं यहाँ पे शेयर कर देता हूँ, तो आप इसको भी देख सकते हैं। जीके की तैयारी कर रहे हैं या HPTET की तैयारी कर रहे हैं तो आर्ट्स के नोट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। जीके वालों के लिए ये बेस्ट रहेंगे। साइकोलॉजी के नोट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे और TET medical और TGT medical के क्वेश्चन पेपर भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो ये इन चीज़ों के जो है वो सभी चीज़ों के बारे में आपको यहाँ पे GK TRICK APP के अंदर जो है वो मिल जाएगा। अब चलता हूँ फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। Unpolluted air is, unpolluted air कैसी है? देखो mixture क्या होता है, सबसे पहले जब दो चीज़ों को हम मिलाते हैं तो अगर हम उसको जो है वो एक फिक्स रेशो में नहीं मिलाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं हम, या डेफिनेट प्रोपोर्शन में नहीं मिलाते हैं आ, तो उसको क्या बोलते हैं हम, वो बोलते हैं mixture बोलते हैं, ठीक है। जैसे आपका मिल्क, मिल्क जो है वो mixture रहता है, सी वाटर आपका mixture रहता है, पेट्रोल आपका mixture रहता है, जैसे लाइम वाटर होता है वो आपका mixture रहता है, जैसे पेंट होता है आपका mixture रहता है, ग्लास होता है आपका mixture रहता है, सीमेंट होता है आपका वो mixture रहता है, और जो वुड होती है वो भी आपकी mixture रहती है। तो ये सारे के सारे mixture जो है आपको देखने को मिलते हैं। अब mixture दो तरह के हैं, एक होमोजेनियस mixture और हेट्रोजेनियस mixture। अब देखो होमोजेनियस mixture वो होते हैं जिनकी जो कंपोजिशन जो रहती है वो लाइफ टाइम जो है वो सेम रहती है, और हेट्रोजेनियस mixture होती है वो जिनकी कंपोजिशन जो है वो थोड़े थोड़े समय बाद जो है, जो है वो चेंज होने लग जाती है, याद रखनी है। तो अनपॉल्यूटेड जो एयर होती है वो एटमॉस्फेरिक एयर की यहाँ पे बात हो रही है। कैसी बात हो रही है? एटमॉस्फेरिक एयर की बात हो रही है, तो वो जनरली होमोजेनियस mixture रहती है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। और जो होमोजेनियस mixture रहता है वो सॉल्यूशन ही कहलाते हैं एक तरह से, क्या कहलाते हैं? सॉल्यूशंस। तो सॉल्यूशंस भी आपका होमोजेनियस mixture होता है और आपका अनपॉल्यूटेड एयर भी जो है वो होमोजेनियस mixture होता है और मिल्क भी आपका होमोजेनियस mixture होता है, ठीक है। और कौन सा जो है आपका जो जो गैसोलीन होता है ये एज अ पेट्रोल की फॉर्म होता है, वो भी आपका होमोजेनियस mixture होता है। और जो टैप वाटर होता है वो भी आपका होमोजेनियस mixture होता है, ठीक है। जैसे ब्रास होता है आपका, वो भी आपका होमोजेनियस mixture होता है। बाईस कैरेट गोल्ड जो होता है आपका, वो भी आपका जो है वो होमोजेनियस mixture होता है। और जो स्टील होती है आपकी, वो भी होमोजेनियस mixture होती है, ये याद रखना है। और जो आयोडाइज्ड जो टेबल सॉल्ट होता है वो आपका हेटेरोजेनियस mixture होता है। आयोडाइज्ड जो टेबल सॉल्ट होता है वो हेटेरोजेनियस mixture होता है। तो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है, बी ऑप्शन इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, which of the following is not a mixture. इनमें से कौन सा जो है वो mixture नहीं है? तो lime water, petrol, sea water, ये आपके जो है वो mixture है। लेकिन ग्रेफाइट क्या है? ग्रेफाइट एक नॉन मेटल है। क्या है ये? नॉन मेटल है। और ये आपका एलिमेंट की जो है वो श्रेणी में आता है। और ये ग्रेफाइट कैसा है? ये only conductor which is good conductor of heat and electricity, ठीक है। ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर लेता है। तो यहाँ पे ये जो है वो आपका mixture नहीं है, तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, which of the following element act as metalloids. तो देखो एंटीमनी, आर्सेनिक, बिस्मथ, ये तीनों ही जो है आपके मेटलॉइड्स की तरह बिहेव कर लेते हैं। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। मेटलॉइड्स वो होते हैं जो मेटल्स की तरह बिहेव भी करेंगे, नॉन मेटल्स की तरह भी बिहेव भी करेंगे, तो वो मेटलॉइड्स होंगे, ठीक है, ये आपको याद रखना। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अब देखो ग्रेफाइट के बारे में बता दूं, बता चुका हूं मैं, ये आपका नॉन मेटल है और एज अ कंडक्टर जो है ये काम करता है। आयरन मेटल रहता है और ये प्योर सब्सटेंस है। प्योर सब्सटेंस यानी कि ये एलिमेंट है। स्टील क्या है, पहले बता, बता चुका हूं आपको, वो mixture है। कैसा mixture है? होमोजेनस mixture है, ये आपको याद रखना। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट देते हैं, which of the following statement is correct about compounds. अब compounds के बारे में क्या स्टेटमेंट करेक्ट है, तो याद रखना है सबसे पहले कि वो दो या दो एलिमेंट से, दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट से मिलकर जो है वो बनता है, तो ए स्टेटमेंट गलत है। दूसरा, compounds जो है ऑलवेज होमोजेनियस रहते हैं। कैसे रहते हैं? ऑलवेज जो होते हैं वो होमोजेनियस होते हैं, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। होमोजेनियस में आपका सॉल्यूशंस भी हो गए और compounds भी हो गए। तो compounds जो है आप, आपके ऑलवेज होमोजेनियस रहते हैं। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। उसमें एनर्जी चेंज आपको देखने को मिलता है और साथ साथ कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स को हम सेपरेट कर सकते हैं केमिकल मेथड से, ना कि उसको फिजिकल मेथड से जो है वो सेपरेट किया जा सकता है। तो यहाँ पे सी, ए, ए और डी जो है वो स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट नहीं है, रॉन्ग है। बी स्टेटमेंट इसकी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following is not a homogeneous mixture. इनमें से कौन जो है वो होमोजेनियस mixture नहीं है। तो होमोजेनियस mixture जो है आपका सॉल्ट इन वाटर है, शुगर इन वाटर है, एयर इन एटमॉस्फेयर है, लेकिन ये iron filings with sulphur powder जो है आपका ये हेट्रोजेनियस mixture है। ठीक है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following drug can be given to AIDS patient. इनमें से कौन सी ड्रग जो है वो एड्स पेशेंट को दी जाती है। तो ये याद रखना है कि जो ए जेड टी होता है इसको बोलते हैं एजिडोथाइमिडीन, ये एड्स पेशेंट को दी जाती है। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। जो ये नायलॉन सिक्स है ये आपका पॉलीमर, पॉलीमर है और ये आर्टिफिशियल पॉलीमर है। क्लोरामफेनिकोल, स्ट्रेप्टोमाइसिन ये बैक्टीरियल जो इन्फेक्शंस होते हैं उस समय दी जाती है medicines. तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है कि एड्स पेशेंट को हम एजिडोथाइमिडीन जो है वो देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, which of the following is found in refrigerants and deplete ozone cover. इनमें से कौन जो है वो रेफ्रिजरेंट्स में आपको देखने को मिलती है और वही जो आपका होता है वो ओजोन लेयर को भी जो है वो डिप्लेट करता है, खत्म करता है। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स आपको देखने को मिलती है रेफ्रिजरेंट्स के अंदर। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। पॉलीथीन आपका एक आर्टिफिशियल पॉलीमर है, ठीक है, और ऑक्सीजन और नाइट्रोजन जो है ये आपकी एटमॉस्फेरिक गैसेस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cisplatin drugs given to. Cisplatin जो ड्रग्स होती है वो किसको दी जाती है? एक याद रखना है आपको टैक्सोल, एक सिस्प्लाटिन याद रखना है। तो ये ड्रग्स जो है आपको कैंसर पेशेंट्स को दी जाती है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। एड्स पेशेंट के लिए मैंने बता दिया एजिडोथाइमिडीन, ठीक है। और एक और चीज बताता हूँ, स्ट्रेप्टोमाइसिन, क्लोरामफेनिकोल और एम्फिसिलिन, ये सब जो है वो बैक्टीरियल जो इन्फेक्शन होते हैं जिनको भी उनको दी जाती है। एंटीबायोटिक्स होती है ये, ब्रॉड स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम जो है एंटीबायोटिक्स। कौन कौन सी एंटीबायोटिक्स? क्लोरामफेनिकोल, स्ट्रेप्टोमाइसिन और एम्फिसिलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, which of the following type of medicine is effective against bacterial patients. ठीक है, इनमें से कौन से टाइप की जो ड्रग है वो इफेक्टिव रहती है बैक्टीरियल पेशेंट्स के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे याद रखना है कि डी ऑप्शन राइट आंसर है। स्ट्रेप्टोमाइसिन भी दी जा सकती है उनको, एम्फिसिलिन भी दी जा सकती है और आपकी क्लोरामफेनिकोल भी दी जा सकती है। ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, which of the following is the natural polymer. इनमें से कौन जो है वो नेचुरल पॉलीमर है? देखो नेचुरल पॉलीमर में जैसे आपका वूल होता है, सिल्क होता है और आपका कॉटन होता है, और एक आइसोप्रीन जो रबड़ होती है, रबड़ होती है, वो नेचुरल पॉलीमर में आते हैं। लेकिन जो टेरेलिन है, पॉलीथीन है, बेकेलाइट है, नायलॉन 66 है, नायलॉन 6 है, ये सब क्या है आपके सिंथेटिक पॉलीमर्स हैं। क्या है? Synthetic polymers. सी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो ये थे आपके टॉप टेन क्वेश्चंस, I hope आपको समझ आए हो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये, ऐसा नहीं है कि कहीं नहीं आया एग्जाम में, बहुत ज़्यादा का जो है ये एग्जाम्स में आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो बेसिक बेसिक मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ आपको दिनेश कंपेनियन केमिस्ट्री की बुक से, तो वही से जो है क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। बिल्कुल बेसिक लेवल से कराऊंगा, जैसे जैसे चैप्टर चलेगा आपका वैसे वैसे जो है आपको क्वेश्चंस आपको अलग अलग टाइप के देखने को यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में फिलहाल तो इतने ही क्वेश्चन थे, कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।